Friends, welcome back to our channel. तो पिछली वीडियो में हमने चैप्टर फर्स्ट पढ़ा था, इस वीडियो में हम अपनी बुक का लेसन नंबर टू करेंगे जिसका नाम है शब्द परिचय पार्ट टू। अब उस उस चैप्टर का नाम भी शब्द परिचय था, इस चैप्टर का नाम भी शब्द परिचय है। सो वर्ड्स यूज करते हैं उन्हें संस्कृत में क्या बोलते हैं, बस डिफरेंस ये होगा वर्ड्स करेंगे। मैं थोड़ा हिंट देती हूँ, जैसे कि आपको अगर याद हो, थोड़ा नोटिस किया हो, तो हमने जो लेसन फर्स्ट किया था उसमें जो भी वर्ड्स थे वो सारे पुल्लिंग थे, और जो हम अब सेकंड चैप्टर कर रहे हैं उसमें जो भी वर्ड्स पढ़ेंगे हम स्त्रीलिंग पढ़ेंगे। तो इससे हमें ये पता चलेगा जो हम वर्ड्स यूज़ करते हैं स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में जब संस्कृत लिखते हैं तो क्या डिफरेंस होता है। सो, अब अपना ये चैप्टर स्टार्ट करते हैं। एषा का, यह क्या है, तो पहली लाइन में ही एक डिफरेंस पता चल गया यह का। जब हमने पुल्लिंग में पढ़ा था यह, तब एषः लिखा था, और अब जब हम संस्कृत में पढ़ रहे हैं तब एषा लिखा है। पुल्लिंग में ऐसे लिखा था, स्त्रीलिंग में ऐसे लिखा है। दोनों का मतलब यह है, पर जब हम संस्कृत में लिखते हैं तो अलग-अलग लिंगों में अलग-अलग तरीके से चलता है, तो उसमें आप कंफ्यूज मत होना। और कभी आपको ऐसे लिखने के लिए आए तो उसमें लिंग का ज़रूर ध्यान रखना। एषा दोला, एषा दोला, यह दोला है। दोला यानी झूला, आप पिक्चर में देख सकते हो। दोला कुत्र अस्ति, दोला कहाँ है, कुत्र यानी कहाँ, दोला कहाँ है, दोला यानी झूला, झूला कहाँ है, दोला उपवने अस्ति, दोला उपवन में है, उपवन यानी पार्क। तो इससे हमारे को एक चीज पता चल गई, जो दोला है मतलब जो झूला है वो हमारा स्त्रीलिंग है। अब जो हमारा नेक्स्ट बना हुआ है वो घड़ी बनी हुई है, यानी कि हम इस घड़ी के बारे में पढ़ेंगे। सा का, वह क्या है। अब देखो इसमें वह का भी डिफरेंस आ गया। जो हमने संस सॉरी पुल्लिंग में पढ़ा था तब हमने सह लिखा था, और अब जब हम स्त्रीलिंग में पढ़ रहे हैं तब हम सा कर रहे हैं। और ये चीज़ मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताई थी, मतलब उस लेसन की वीडियो में भी बताई थी, जब हम किसी एक लड़की के लिए वह का प्रयोग करते हैं तब हम संस्कृत में सा लिखते हैं। तो ऐसे डिफरेंस आते जाएंगे, आगे भी आएंगे, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। सा घटिका, यह घड़ी है। घटिका किम सूचयति, घटिका क्या बताती है, घटिका समयम सूचयति, घड़ी समय बताती है। सूचयति मतलब बताना। ओके, नेक्स्ट, एते के, यह दोनों कौन हैं। अब यह दोनों का भी चेंज हो गया। जब हमने पुल्लिंग में बात की थी तब हमने एषः लगाया था, अब हम एते लगा रहे हैं।
आप एक कॉलम भी बना सकते हैं जहाँ पे लिख सकते हैं डिफरेंस क्या है इन दोनों का, और इनके मीनिंग्स भी साथ के साथ लिखते जाइए। और जब मैं पढ़ा दूँ तो एक बारी उनको रीड कर लीजिए, इससे आपका परमानेंट दिमाग में बैठ जाएगा कि इसमें इसका मतलब क्या है। किमेते कोकिले, क्या ये दोनों कोकिला है? कोकिला यानी को, कोयल। न एते चटके, नहीं यह तो चटके, यह दोनों तो चिड़िया है। आपको ये क्या कोयल लग रही है? नहीं ना, तो वो यही कह रहे हैं नहीं यह दोनों तो चिड़िया है। चटके किम कुरुतः, चिड़िया क्या करती है? कुरुत मतलब करती है। एते विहरतः, यह दोनों फुदकती है। विहरतः मतलब फुदकना। नेक्स्ट, ते के, यह दोनों कौन, वह दोनों कौन है? वह दोनों, इन दोनों की बात करी गई है, जो ये फीमेल ड्राइवर्स है इन दोनों की बात करी गई है। ते चालिके स्तः, वह दोनों फीमेल ड्राइवर है। चालिके यानी ड्राइवर्स। अब देखो मैंने फीमेल इधर इसलिए लगाया क्योंकि हम स्त्रीलिंग की बात कर रहे हैं, और अगर हम ज़्यादातर कार ड्राइवर देखें तो पुल्लिंग होते हैं, इस वजह से मैंने फीमेल लगाया जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। तो यह दोनों चालिके हैं। ते किम कुरुतः, यह दोनों क्या कर रही हैं? ते वाहनम चाल्यत, ये दोनों वाहन चला रही है। आप देख सकते हो ना ये दोनों गाड़ियां चला रही हैं, तो वही बता रहे हैं भी। एताः काः, वह यह सब क्या है? एता स्थालिकाः, यह सब थालियां हैं। स्थालिका मतलब प्लेट, आप प्लेट में खाना खाते हो ना जिस प्लेट में, उसको हम संस्कृत में स्थालिकाः कहते हैं। अब यहाँ पे एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन प्लेटें हैं, इसलिए हम वह सब का प्रयोग कर रहे हैं और एतः का प्रयोग कर रहे हैं। किम एतः गोलाकारः, क्या यह सब गोलाकार की है? आपको दिख रही है गोलाकार की है, ये सारी गोलाकार की है ना, सर्कल में है ना, तो यस आम एता गोलाकारा एव। यहाँ पे ये जो आम है ये मैंगो वाला आम नहीं है, आप इसे मैंगो वाला आम मत समझना। इस आम का मतलब है हाँ यह गोलाकार की है, यह सभी गोलाकार की है। नेक्स्ट, ता ताह काह, यह वह सब कौन है? इन सब की बात की गई है, वह सब कौन है? ताह अजाह, वह सब अजाह है। अजाह मतलब बकरियां, वह सब बकरियां हैं। ताह किम कुर्वती, वह सब क्या कर रही हैं? ताह चरंती, वह सब चर रही हैं। चर मतलब चरना मतलब खाना। जब हम एनिमल्स की बात करते हैं तो उनके खाने को हम ईटिंग या खाना नहीं बोलते हैं, उनके खाने को हम हिंदी में चरना बोलते हैं। तो यहाँ पर आपके चैप्टर का एंड होता है, यहाँ पे आपकी सारी एक्सप्लेनेशन ख़त्म होती है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं अभ्यास लेकर आऊँगी। आप हमारे वीडियो और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।